नमस्कार, मैं Kamna Rajput, changing future newspaper से। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा कि प्रतिबंधों की वजह से कोरोना का प्रसार कम हो रहा है। पिछले चार दिनों से कोरोना के मामलों में लगातार कमी आ रही है, लेकिन सरकार मामलों के रुझानों को ले समझने के लिए अभी तक सतर्क है। श्री जैन ने सोमवार को कहा कि दिल्ली में अब तक लगभग दो करोड़ पिचासी लाख वैक्सीन के डोज लगाए जा चुके हैं। दिल्ली में शत प्रतिशत लाभार्थियों को कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लग चुकी है। लगभग 80 फ़ीसदी लोगों को दूसरी डोज दी जा चुकी है। इसके अलावा एक लाख सत्ताईस हज़ार लोगों को बूस्टर डोज दी जा गई है। दिल्ली में टीकाकरण अभियान सुचारू रूप से चल रहा है। दिल्ली सरकार के पास पर्याप्त संख्या में टीका उपलब्ध है। उन्होंने कहा कि अगर किसी में कोरोना का कोई भी लक्षण है तो डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन की आवश्यकता नहीं है। आप किसी भी टेस्टिंग सेंटर में अपना टेस्ट करवा सकते हैं। दिल्ली में मौजूदा स्वास्थ्य व्यवस्था अच्छी स्थिति में है और हम सब गंभीर परिस्थितियों से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। उन्होंने लोगों से हर समय मास्क पहनने और सभी कोविड प्रोटोकॉल और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का आग्रह किया। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि दिल्ली में पिछले चार दिनों में मामलों की कमी आ रही है। 14 फरवरी को दिल्ली में लगभग चौबीस हज़ार तीन सौ तिरासी नए मामले दर्ज किए गए, जबकि 15 जनवरी को राजधानी में बीस हज़ार एक सौ अठहत्तर और 26 जनवरी 16 जनवरी को अठारह हज़ार दो सौ छप्पन कोरोना के मामले दर्ज किए गए। कोरोना के मामलों में गिरावट का मुख्य कारण सप्ताह कर्फ्यू और मौजूदा कड़वे, कड़े प्रबंध हैं। दिल्ली में मामलों में कमी आ रही है, लेकिन सरकार अभी कुछ दिनों तक कोविड के मामलों में कड़ी नज़र बनाए हुए है। उन्होंने टीकाकरण अभियान के एक वर्ष पूरे होने पर सभी स्वास्थ्य कर्मियों और अग्रिम पंक्तियों के कर्मियों को बधाई दी। दिल्ली में अब तक दो करोड़ पिचासी लाख लोगों को कोरोना टीका लगाया गया है, जिसमें सौ फ़ीसदी लाभार्थियों को कोरोना वैक्सीन पहली डोज लग चुकी है। दिल्ली में अब तक एक लाख सत्ताईस हज़ार लोगों को बूस्टर डोज लगाया गया, जिसमें पैंतीस हज़ार लोग साठ वर्ष से अधिक हैं, बत्तीस हज़ार स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं और बाकी साठ हज़ार लोग फ्रंटलाइन वर्कर हैं। उन्होंने आगे कहा, जो भी लोग टीकाकरण की दूसरी खुराक और बूस्टर खुराक के लिए पात्र हो चुके हैं, वे अपना टीकाकरण जल्द से जल्द करवाएँ। स्वास्थ्य मंत्री ने लोगों से कोरोना से जुड़े नियमों का पालन करने का आग्रह किया और सभी जरूरी सावधानियाँ बरतने को कहा। उन्होंने कहा कि जब भी बाहर निकलें तो चेहरे पर मास्क जरूर लगाएँ, इसे लॉकडाउन ही समझें, यह कोरोना को फैलने से रोकेगा। उन्होंने लोगों से सुरक्षा के लिए मास्क पहनने और सार्वजनिक स्थानों पर जाते समय सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का आग्रह किया। साथ ही शहर की जनता को भरोसा दिलाया कि दिल्ली में लॉकडाउन नहीं है, प्रवासी मजदूरों को घबराने की जरूरत नहीं है।